हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपको इस वीडियो में। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि दोस्तों अगर आपका Punjab national bank का बैंक खाता है और अगर आप अपने बैंक खाते के साथ npci dbt link करना चाहते हैं, घर बैठे अपना Punjab national bank के साथ npci mapping करना चाहते हैं, तो दोस्तों आप बहुत ही आराम से अपना डीबीटी लिंक कर पाओगे अपने Punjab national bank में। तो इसके लिए मैं आपको पूरी प्रोसेस बताऊंगा और इससे क्या फ़ायदा है वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो चलो मैं आपको वीडियो स्टेप बाय स्टेप पूरा प्रोसेस बताऊंगा। भाई वीडियो देख लीजिएगा पूरा, आपको पूरी अच्छी तरीके से सारी चीज़ें समझ आ जाएगी। आपको दोस्तों किसी भी गूगल या क्रोम ब्राउज़र पर जस्ट आपको एनपीसीआई टाइप करके सर्च कर देना है। दोस्तों जैसे ही आप एनपीसीआई टाइप करके सर्च करोगे तो जो ऑफिशियल वेबसाइट है एनपीसीआई का वो आप देख सकते हो, आपके सामने आ जाएगा। National payment corporation of India का जो ऑफिशियल वेब पेज है वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। आपको सिंपली इसी ऑप्शन पे क्लिक करना है और जैसे ही दोस्तों इस ऑप्शन पे क्लिक करोगे, मैं यहाँ पे ना डेस्कटॉप साइट ऑन है, चलो ठीक है, तो यहाँ पे कुछ इस तरह से आपके सामने इंटरफेस जो है वो आपको देखने को मिलेगा। और यहाँ पे ही आपको देखो, यहाँ पे ना आपको डेस्कटॉप साइट जो है ये इस चीज़ को आप ऑन कर लीजिएगा, ठीक है। आ, ये वाली चीज़ को जो है इसे आप ऑन कर लीजिएगा, ठीक ना। तो उसके बाद आपको यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करोगे और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। कई सारे ऑप्शंस तो आपको देखने को मिलेगा, बट आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा कंज्यूमर का। आपको सिंपली दोस्तों कंज्यूमर के ऑप्शन पे ही क्लिक कर देना है और जैसे ही आप कंज्यूमर के ऑप्शन पे क्लिक करोगे आपको और भी अलग-अलग ऑप्शंस देखने को मिल जाएगा, जैसे कि UPI complaints, other product complaint, ATM locator और भी कई सारे ऑप्शंस जो हैं वो देखने को मिलेगा। तो यहीं पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा भारत आधार सीडिंग इनेबलर का। आपको सिंपली इस वाले ऑप्शन पे ही क्लिक कर देना है। दोस्तों सबसे पहले मैं बता दूं कि ये npci dbt link करना क्यों ज़रूरी होता है। थोड़ा सा इस चीज़ को बस ज़्यादा समय नहीं लूँगा, बीस से तीस सेकेंड लूँगा। देखो आधार सीडिंग, ठीक है, आधार सीडिंग बैंक खाते में और डीबीटी लिंक, ठीक है, आधार सीडिंग, आधार सीडिंग, आधार सीडिंग और डीबीटी लिंक यानी कि npci dbt link, ये दोनों एक ही चीज़ होता है। इसको आप अलग-अलग नहीं सोचिएगा, एक ही चीज़ होता है। एनपीसीआई करवा लो या डीबीटी लिंक करवा लो या आधार सीडिंग करवा लो, ये तीनों वर्ड्स अलग-अलग हैं लेकिन चीज़ एक ही होता है। तो इससे क्या होता है ना, आधार सीडिंग और आधार लिंक दोनों में डिफरेंट है। आप आधार लिंक आप कई सारे बैंकों के साथ कर सकते हैं। मान के चलो मेरे पास पांच बैंक अकाउंट होल्डर हूँ तो मैं पांचों के साथ आधार लिंक कर सकता हूँ, लेकिन आधार सीडिंग सिर्फ और सिर्फ एक बैंक के साथ मैं कर सकता हूँ। और आधार सीडिंग दोस्तों माने कि डीबीटी लिंक सिर्फ एक बैंक के साथ कर सकता हूँ, ठीक है। तो इससे बेनिफिट ये होता है कि गवर्नमेंट की तरफ से किसी प्रकार की कोई भी सब्सिडी जब मिलती है ना, तो वो आपके डायरेक्टली जिस बैंक खाते में आपका आधार सीडिंग हुआ रहेगा, मेरा कहने का मतलब है कि जिस बैंक खाते में आपका आधार सीडिंग रहे, रहेगा या डीबीटी लिंक रहेगा या npci link रहेगा, ये तीनों एक ही चीज़ है, इसमें आपको कंफ्यूज नहीं होना है। तो ये जिसमें भी डीबीटी लिंक वगैरह होगा तो उसी बैंक खाते में आपको वो पैसा फिर मिलेगा, ठीक है। तो आपको सिंपली यहाँ पे आपको भारत आधार सीडिंग इनेबलर के ऑप्शन पे क्लिक करना है अपना npci mapping या डीबीटी लिंक करने के लिए। तो मैं इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ। जैसे ही क्लिक करूँगा पेज लोडिंग लेने लग जाएगा।
और कुछ इस तरह से इंटरफेस जो है वो आपके सामने देखने को मिलेगा, जैसे कि सेशन एक्सपायर यहाँ पे देखो आठ मिनट लिखा हुआ है, तो आठ मिनट के अंदर ही अंदर अपना pnb bank के साथ आधार सीडिंग जो है वो कर लेना है, ठीक है। तो आपका जो भी आधार नंबर होगा वो आधार नंबर आपको यहाँ पे अकाउंट संख्या जो है वो आपको यहाँ पे डाल देनी है। और यहाँ पे दोस्तों सॉरी अकाउंट संख्या बोल रहा हूँ, जो भी आपका आधार कार्ड का नंबर है वो आधार कार्ड नंबर यहाँ पे डाल देनी है और यहाँ पे सीडिंग के ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। दोस्तों कंफ्यूज नहीं होना है, ये रिक्वेस्ट फॉर आधार सीडिंग है, ठीक है। तो इसका मतलब यही हो रहा है कि आप npci dbt अपने बैंक खाते के साथ, pnb bank खाते के साथ आप लिंक कर रहे हो। आधार सीडिंग और npci dbt एक ही चीज़ होता है, ये अलग अलग चीज़ें नहीं होती दोस्तों, ठीक है। तो नाम अलग अलग है, शायद आपको कंफ्यूज नहीं होना है, लेकिन जो मैं प्रोसेस बता रहा हूँ उस प्रोसेस को बस आपको फॉलो करना है। आपको जो भी आधार कार्ड का नंबर है वो आधार नंबर से आप यहाँ पे देख करके भर लीजिएगा और यहाँ पे सीडिंग के ऑप्शन पे टिक मार्क कर दीजिएगा और यहाँ से अपना Punjab national bank जो है वो आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। चलो मैं आपको लाइव दिखाता हूँ, ठीक है दोस्तों। जैसे कि दोस्तों यहाँ पे सेलेक्ट your bank का जो ये ऑप्शन दिख रहा है, यहाँ पे मैं इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करूँगा, ठीक है। और यहाँ पे जैसे ही मैं क्लिक करूँगा वैसे यहाँ पे लिखूँगा पंजाब, ठीक है। यहाँ पे जैसे कि देख सकते हो पी यू एन, ठीक है। वैसे जैसे पी यू एन लिखूंगा Punjab national bank आ जाएगा, मैं इसे सेलेक्ट कर दूंगा। और जैसे ही सेलेक्ट होगा तो यहाँ पे अलग अलग ऑप्शंस देखने को मिलेगा, जैसे कि fresh seeding, movement from one bank. तो इस चीज़ को भी थोड़ा सा समझ लीजिएगा। मान के चलो मेरे पास तीन चार बैंक अकाउंट है, इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक है, एस बी आई बैंक है और मान के चलो एक pnb bank है, Punjab national bank. तो आज तक मेरे पास तीन बैंक अकाउंट होल्डर हूँ मैं। तो अगर ये तीनों बैंक अकाउंट होल्डर अकाउंट में मैंने आज तक कभी भी आधार सीडिंग नहीं करी है, कभी भी npci dbt link नहीं किया है आज तक, तो मैं यहाँ पे फ्रेश सीडिंग के ऑप्शन पे क्लिक करूँगा। और मान के चलो मेरा जैसे कि पहले इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक में आधार सीडिंग था, तो इसी को अब मैं अपना आधार सीडिंग करना चाहता हूँ Punjab national bank में। इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक का आधार जो सीडिंग था उसे मैं हटा करके अपना करना चाहता हूँ Punjab national bank में। तो यहाँ पे इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करूँगा, movement from one bank to other bank. तो मैं यहाँ पे शिफ्ट कर रहा हूँ अपना एक बैंक से दूसरे बैंक में अपना आधार सीडिंग कर रहा हूँ। तो मैं यहाँ पे मैं movement from one bank to other bank वाले ऑप्शन पे यहाँ पे देख सकते हो मैंने सेलेक्ट कर दिया है। उसके बाद सिंपली नीचे आना है और जो भी आपका खाता संख्या है, यानी कि जो भी आपका अकाउंट नंबर है वो अपना अकाउंट नंबर आपको सिंपली यहाँ पे भर देना है। अपना pnb के पासबुक में आपका खाता संख्या यानी कि खाता नंबर जो होता है, आपका अकाउंट नंबर लिखा होता है, उस चीज़ को आप यहाँ पे भर दीजिएगा। और यहाँ पे भी कंफर्म अकाउंट नंबर में भी अकाउंट नंबर जो खाता संख्या है उस चीज़ को आपको भर देना है। फिर यहाँ पे भी बाय सबमिटिंग my Aadhaar number के ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे भी आपको टिक मार्क करना है। दोनों जगह सेल्फ डिक्लेरेशन के ऑप्शन जो है, ये डिक्लेरेशन का जो फॉर्मेट है, इसे दोनों जगह टिक मार्क कर देना है। फिर आपको जो ये कैप्चा कोड दिखेगा ना दोस्तों, ये आपको यहाँ पे इंटर एबव कैप्चा के में यहाँ पे आपको भर लेना है। और फिर फाइनली दोस्तों आपको जो है ये प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक करना है। सारे डिटेल्स भर लेने के बाद जैसे ही आप प्रोसीड पे क्लिक करोगे, अब मेन यहाँ पे काम आता है, इस चीज़ को थोड़ा सा ध्यान से सुन लीजिएगा। दोस्तों आप pnb bank में अपना npci dbt link तभी कर सकते हो जब आपका Punjab national bank के साथ आपका मोबाइल नंबर जो है वो लिंक होना चाहिए और साथ ही साथ दोस्तों आपका आधार कार्ड के साथ भी आपका मोबाइल नंबर लिंक होना चाहिए, ठीक है। ये दोनों में लिंक होना ज़रूरी है। सबसे पहले जैसे ही आप प्रोसीड पे क्लिक करोगे, आपका जो भी Punjab national bank अकाउंट के साथ जो भी मोबाइल नंबर लिंक होगा उसमें आपकी ओटीपी जाएगी और वो ओटीपी आपको वेरीफाई कर लेनी है। उसके बाद जैसे ही दोस्तों वो ओटीपी वेरीफाई करोगे, then दोस्तों आधार कार्ड के साथ जो भी मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर ओटीपी चली जाएगी और वो भी ओटीपी वेरीफाई कर लेना है। फिर सक्सेसफुली आपका सबमिटेड निश्चित रूप से हो जाएगा और जब सबमिटेड हो जाएगा तो आपका लगभग दोस्तों दो से सात दिन के अंदर ही अंदर आपका आधार सीडिंग का जो रिक्वेस्ट है, यानी कि जो आपका pnb bank के साथ npci dbt link करने का जो आपने रिक्वेस्ट दिया है वो आपका सक्सेसफुली कंप्लीट हो जाता है। तो इस तरह से मैंने आपको लगभग पूरी प्रोसेस बता दी। अगर आपको स्टेटस चेक करना है कि मेरा आधार सीडिंग हुआ या नहीं हुआ, तो आपको यहाँ पे रिक्वेस्ट फॉर आधार सीडिंग के ऑप्शन पे ही यहाँ पे ही क्लिक करना है और जैसे ही इस पर क्लिक करोगे आपको अलग-अलग जो ऑप्शंस हैं वो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। जैसे कि अगर यहाँ से अपना npci dbt link कर सकते हो, आधार सीडिंग कर सकते हो, दूसरा दोस्तों सर्विस स्टेटस चेक कर सकते हो और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा गेट आधार मैपेड स्टेटस, या फिर दोस्तों इन दोनों में से किसी पर भी एक पे क्लिक करके आप अपना जस्ट आधार नंबर डाल करके और उसका ओटीपी वेरीफाई करके आप स्टेटस चेक कर सकते हो कि आपका pnb bank के साथ npci dbt link हुआ या नहीं हुआ। ये दोनों में से किसी भी एक ऑप्शन पे क्लिक कर सकते हो। ये जो प्रोसेस होता है वो लगभग आपको आठ मिनट के अंदर करनी होती है। तो इस तरह से आप यहाँ पे चेक कर सकते हो। और अगर आपको नहीं पता है कि आपका कौन सा बैंक कभी मतलब यहाँ से आप गेट आधार मैपेड हिस्ट्री भी चेक कर सकते हो। मान के चलो मेरा पहले कौन सा बैंक अकाउंट में आधार सीडिंग था या npci dbt link था, वो चीज़ मैं यहाँ से चेक कर सकता हूँ। तो अलग-अलग ऑप्शंस आपको यहाँ पे साइट में आने के बाद और जब आप एक्सप्लोर खुद से करोगे तो आपको काफ़ी चीज़ें बेहतर समझ आने लग जाएगी। तो I hope आपको ये वीडियो क्लियर हो गई होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।